सो गाइस, थर्ड स्टेप में हम बात करेंगे कि ubit coin के अंदर रजिस्ट्रेशन कैसे करें SafePal Wallet में। ओके गाइस, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, जिसमें आपको ubit coin के अकॉर्डिंग जो भी अपडेट आएगी आपको मिलती रहेगी। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो भी आपका Reffer Link होता है, जैसे आपका अपलाइन होता है, कोई भी हो एक्स वाई जेड, उनका Reffer Link कॉपी करना है और अपना वैलेट क्रिएट कर लेना है। जैसे कि वैलेट क्रिएट कैसे करना है वो भी मैंने स्टेप वन वीडियो में बताया है और स्टेप टू में मैंने ये बताया कि आप UBIT smart chain कैसे ऐड करें SafePal Wallet में, तो वो भी आप पहले देख लीजिए। ओके, तो सबसे पहले आपने Reffer Link आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद में आपको आपका जो Reffer Link है इस जगह पेस्ट करना है। अब ये जगह कहाँ पर मिलेगी आपको, यहाँ पे एक एक्सप्लोर का ऑप्शन मिल जाएगा इस जगह। ओके, नीचे देखिए आप, यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक्सप्लोर का ऑप्शन। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा सर्च डेप और इंटर लिंक। ठीक है, इसके ऊपर कॉपी करेंगे और यहाँ पे वो लिंक पेस्ट कर देना है। जैसे आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे इस जगह अगर आप क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। ओके, जैसे आपका यहाँ पे इस तरह से इंटरफेस आ जाता है तो आपको करना क्या है, फुल नेम आपका जो भी नेम है आपको डाल देना है। मैं यहाँ पे ubit coin जीरो फोर डाल देता हूँ। ईमेल एड्रेस जो भी आपको रखना है आप वो ईमेल यहाँ पे डाल सकते हैं। आपका जो भी नेम है वो आपको यहाँ पे डाल देना है, फुल नेम जो भी आपको डालना है एक्स वाई जेड। आपका email address, login user ID जो भी आपको रखनी है, फॉर एग्जांपल मेरे को अलग रखनी है परंतु मैं आपको दिखाने के लिए ये अलग से बनाया। ओके, लॉगिन पासवर्ड जो भी आपको चूज़ करना है यहाँ पे आप डाल सकते हैं। Login password, re enter password and आपका जो UBIT smart chain आपने ऐड किया था ubit coin का जो एड्रेस है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे डिडक्ट करेगा। और उसके बाद में टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर राइट टिक करना है, इसके ऊपर राइट टिक करेंगे और मैं यहाँ पे फटाफट पासवर्ड डाल के इसको रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ। ओके गाइस, पासवर्ड मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे और वेट करेंगे। रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे नई आईडी बन चुकी है, account details, referral ID, email address वो सब आपको यहाँ पे दिख गया है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे वापस और हम इस अकाउंट को लॉगिन करके देखेंगे कि किस तरह से, अगर आपका अकाउंट क्या पता पासवर्ड आपका गलत हो तो कोई भी दिक्कत अगर आती है तो ये पहले आपको लॉगिन करना है, इस बात से भी क्लियर करना है। एक बात का ध्यान रखना है, जब आप लॉगिन करते हैं तो फर्स्ट अक्षर आपका कैपिटल है या फिर स्मॉल है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। Place your bright bid now के ऊपर क्लिक करेंगे, उसको कंफर्म करेंगे और हमारे को अभी कोई बीड यहाँ पे लगानी नहीं है। अगर आपको लगानी है तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं, बाय टिकट यहाँ पे बाय कर सकते हैं, जैसे कि पाँच डॉलर का टिकट है और ग्यारह डॉलर का है एंड इक्कीस डॉलर का है। जो भी आप बीड चूज़ करते हैं उसके ऊपर अगर आपका नसीब अच्छा होता है तो आपको यहाँ पे रिवार्ड भी ये सब मिलते हैं। ओके, तो अभी हमारा जो टॉपिक है आईडी को एक्टिवेशन करना है, तो स्क्रॉल करेंगे, नीचे जाएंगे एंड यहाँ पे अपनी आईडी क्रिएट हो चुकी है। अब करना क्या है, अब हम यहाँ पे क्रॉस के ऊपर क्लिक करेंगे, वैलेट के ऊपर जाएंगे। अब यहाँ पे अपने को इस आईडी के अंदर अपने को UBIT डिपॉजिट करना है। अब UBIT हम कहाँ से बाय करेंगे, इसके लिए आप अपने अपलाइन से कांटेक्ट कर सकते हैं, वो आपको बता देंगे। कोइन स्टोर एक्सचेंज से आप बाय कर सकते हैं या फिर आपने जो अपलाइन है जिसको आप जानते हैं अपलाइन को, उनसे भी आप बाय कर सकते हैं। यूएससी स्मार्ट चेन जो ट्रांजैक्शन फीस के लिए चाहिए वो भी आपके अपलाइन से कांटेक्ट करके आप उनसे बाय कर सकते हैं, या फिर इनके एक्सचेंज के ऊपर वहाँ से भी आप इसको बाय कर सकते हैं यूएससी को। ओके, स्वैप भी कर सकते हैं, बाय भी कर सकते हैं, दोनों ऑप्शंस यहाँ पे बन जाते हैं। ओके, जो गैस फीस के लिए यूज़ होता है वो है यूएससी, स्टैकिंग के लिए यूज़ होगा वो है UBIT. ओके, तो UBIT के ऊपर मैंने क्लिक करूँगा, रिसीव एड्रेस के ऊपर क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे एड्रेस। लगभग दोनों का एड्रेस लगभग लगभग सेम है। रिसीव के ऊपर जीरो सी फाइव एंड उसमें भी लगभग सी फाइव था ये रिसीव, ओके सी फाइव, तो दोनों के ऊपर एड्रेस सेम है। तो यहाँ पे फटाफट से मैं आपको एक्टिवेशन करके भी यहाँ पे बताता हूँ। सो गाइस, अपने वैलेट के अंदर UBIT भी आ चुके हैं एंड यूएससी भी आ चुके हैं। अब आपको मैं एक्टिवेशन करके बताऊंगा। एक्सप्लोर के ऊपर जाएंगे और ubit dot unity meta dot I O के ऊपर क्लिक करेंगे और इसको हम ओपन करेंगे। ओके, जैसे ओपन हो गया, अब यहाँ पे आपका जो भी यूज़र आईडी है और पासवर्ड है आप उस वो सब डाल के आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। सो गाइज, यहाँ पे हमने लॉगिन कर लिया है और अब आपके सामने मैं अकाउंट को एक्टिवेट करूँगा। जैसे मेरे वैलेट के अंदर ट्रांजैक्शन फीस के लिए टू दो यूएससी पड़ा है और UBIT पड़ा है पड़ा है यहाँ पे साढ़े नौ सौ। ओके, तो स्टैक नाउ का यहाँ पे एक ऑप्शन ये मिल जाएगा। उसके बाद में अगर आपको यहाँ पे कोई दिक्कत आती है तो ये थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे भी एक ऑप्शन और मिल जाता है, स्टैक के ऊपर क्लिक करेंगे, स्टैक UBIT के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका डैशबोर्ड खुल जाएगा। जो भी आपको अमाउंट डालना है यहाँ पे ऊपर डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको पचास डॉलर करना है या फिर हंड्रेड करना है या फिर वन थाउजेंड करना है। मल्टीप्लाई समथिंग पचास से टेन थाउजेंड डॉलर टेन थाउजेंड डॉलर तक आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ओके, तो स्टैक के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके पहले हम देख लेते हैं कि अपने कितने UBIT कट रहे हैं, लगभग 840.33, और अपने वैलेट के अंदर UBIT कम भी नहीं होना चाहिए, लगभग 845 के आसपास आपके पास UBIT होना चाहिए। तो ये भी आपको यहाँ पे देखना ज़रूरी है। स्टैक के ऊपर क्लिक करेंगे, कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे और हमने यहाँ पे फिंगर लगाया और आईडी जो प्रोसेस है यहाँ पे आपका रिफ्रेश होके डायरेक्ट यहाँ पे चला जाएगा। कुछ समय आपको वेट करना है और वेट करने के बाद में आपकी आईडी एक्टिवेशन हो जाएगी। ठीक है, तो वेट करते हैं कितने समय में होती है, तब तक के लिए वीडियो पुश करता हूँ मैं। सो गाइस पाँच मिनट हमने वेट किया, लगभग पाँच मिनट भी नहीं लगता है, परंतु पाँच मिनट वेट करिए किया और पाँच मिनट के आसपास। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं स्टेटस है एक्टिव यहाँ पे हो चुका है। और थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे, स्टैक के ऊपर जाएंगे, स्टैक हिस्ट्री के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं हंड्रेड डॉलर का पैकेज है। करंट जो कॉइन का रेट है zero point one one nine और ubit coin जो है आठ सौ चालीस point three three six one three Ubit coin stake हुए। और ये आपको ट्रांजेक्शन हैज आपको यहाँ पे मिल जाती है। ठीक है, अगर <clears throat> कोई कारणवश अगर आपका स्टैक नहीं होता है या फिर कुछ समय आपको एक दो घंटा वेट करते हुए नहीं होता है, तो ये ट्रांजेक्शन हैज जो दिखती है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, ये जो ट्रांजेक्शन हैज है उसको कॉपी कर लेना है, वापस आपको बैक लेना है, यहाँ पे जाना है थ्री डॉट के ऊपर वापस एंड अपडेट हैज का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, अपडेट स्टैकिंग हैज के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी जो ट्रांजेक्शन हैज है वो आपको डाल के अपडेट हैज के ऊपर क्लिक करना है, तो आपकी आईडी होगी वो तुरंत अपडेट हो जाएगी। और आपकी अगर एक्टिवेशन नहीं हुई होती है, नहीं हो, अगर कुछ इशू होता है जैसे कि ट्रांजेक्शन कुछ आ, अटक जाता है, तो आपका यहाँ पे ट्रांजेक्शन आईडी डाल के यहाँ पे अपडेट हैज के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी आईडी एक्टिवेशन हो जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों ये मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया। देखो इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, परंतु मैंने आपको बता दिया। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो भी बता दिया, एक्टिवेशन कैसे करना है वो भी बता दिया। ठीक है, तो थैंक यू सो मच, धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें आपके अपने यूट्यूब चैनल को। Thank you.